Hello students, welcome back to my YouTube channel. तो लास्ट टाइम हमने टर्म सिंबल्स पढ़े थे और चैप्टर था आपका electronic spectra of transition metal complexes. तो जो हमने टर्म सिंबल निकाले थे उसमें उसको हम spectroscopic टर्म्स में बोलते हैं। तो जो डिटर्मिनेशन है spectroscopic ground state terms की, उसको हम आगे आज करेंगे, ठीक है, उनको डिफाइन करेंगे। अब एक बात और आपके लिए जाननी बहुत ज़रूरी है कि हमने पिछली बार पी टू का निकाला था, तो आपके पास डी टू का भी आ सकता है, आपके पास पी सिक्स का भी आ सकता है, आपके पास सो ऑन किसी भी, अ, शेल का आ सकता है निकालने के लिए, किसी भी इलेक्ट्रॉन जो है इनमें प्रेजेंट हो आपको निकालना आ सकता है। उसके लिए आपको क्या करना है, जे जे कपलिंग निकालनी है, एस एस कपलिंग निकालनी है, देन उसके बाद आपको एल एस कपलिंग निकालनी है, ठीक है। बस इन दोनों की क्या थी आपकी एडिशन होनी थी। तो ये हमने चीज़ें आपके पिछले लेक्चर में सारी की सारी कर ली थी। तो अब हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे। इससे आगे पढ़ने में हमारे पास कुछ रूल्स हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। वो रूल्स मैं आपको डायरेक्ट बता रही हूँ पहले, फिर उसके बाद अप्लाई करके बताऊँगी। तो ध्यान से देख लें रूल्स आपके क्या हैं, ठीक है। Determination of spectroscopic ground state term को बताने के लिए तो सबसे पहले जो हमने आपकी स्पिन मल्टीप्लिसिटीज़ निकाली थी, आपको याद होगा, स्पिन मल्टीप्लिसिटी निकाली थी जो कि थी हमारे पास टू एस प्लस वन। अब इसमें हमने कौन-कौन सी स्टेट निकाली थी लास्ट टाइम में, सिंगलेट, ट्रिपलेट, ये दो स्टेट हमने निकाली थी। तो यहाँ पर आपका जो टर्म है, अगर उनको अरेंज करना हो उनके स्पिन मल्टीप्लिसिटी के अकॉर्डिंग, देर एस वैल्यू के अकॉर्डिंग, तो क्या होगा, जो मोस्ट स्टेबल स्टेट होगी एस वैल्यू हाईएस्ट होगी उसके लिए, और स्टेबिलिटी जो है वो डिक्रीज करती जाएगी जैसे जैसे एस की वैल्यू डिक्रीज करती जाएगी। यानी आपकी स्टेबिलिटी किस तरह से बढ़ेगी, आपकी स्टेबिलिटी जैसे जैसे जो आपकी एस की वैल्यू है वो इंक्रीज होती जाएगी, ठीक है। तो मोस्ट स्टेबल स्टेट कौन सी होगी, ये वाली। जैसे जैसे जो एस वैल्यू है वो डिक्रीज होगी, आपकी जो स्टेबिलिटी है वो भी क्या हो जाएगी, साथ के साथ डिक्रीज होगी। एस वैल्यू इंक्रीज तो स्टेबिलिटी इंक्रीज, और एस वैल्यू डिक्रीज तो स्टेबिलिटी आपकी डिक्रीज होगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, the most stay-, stable state जो है ground state की, उसमें क्या होगा, मैक्सिमम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जो कि हमें क्या बताएगा, मिनिमम इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन वो देगा। इसके अकॉर्डिंग जो ये आपका रूल आता है, इसको हम बोलते हैं, ये किसके वजह से आता है? हंड्स रूल की वजह से आता है। You know very well what is Hund's rule, ठीक है। सेकंड आपका क्वेश्चन, सॉरी क्वेश्चन कह रही हूँ मैं, सेकंड आपका ये तो फर्स्ट आता था, सेकंड आपका कौन से बेसिस पे आता है? ये स्पिन मल्टीप्लिसिटी के बेसिस पे था, स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करना ground state terms in terms of spectroscopic. तो सेकंड में आपका क्या आता है? For a given S value. अब हमारे पास क्या है, एस वैल्यू डिटरमाइन हो गया, हमने स्पिन मल्टीप्लिसिटी निकालनी है, तो इसके बाद हम किस पे जाएंगे? हम जाएंगे एल वैल्यू पर जाएंगे। आपकी जो एल वैल्यू होती है वो क्या होती है? ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। तो जो आपका ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम है, स्पिन मल्टीप्लिसिटी के बाद हम इसकी बात करेंगे। तो एक गिवन एस वैल्यू के लिए जो आपकी एल है, ठीक है, जो एंगुलर मोमेंटम है आपका, उसकी स्टेबिलिटी की हम बात करेंगे तो आपका क्या आएगा ग्राउंड स्टेट के लिए? The state with the highest value of L is the most stable state, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता लगा कि आपकी जो एल वैल्यू है, जो उसकी हाईएस्ट वैल्यू होगी और मोस्ट स्टेबल भी कौन सी होगी आपकी, यही वाली स्टेट होगी जिसमें एल की वैल्यू क्या होगी, हाईएस्ट होगी। This means that if two or more terms have the same value of S, the state with highest value of L will have the lowest energy. किसी एक पर्टिकुलर एस के लिए हमें, मतलब आपको, अ, मान लीजिए कि आपके पास क्या है, दो या दो से ज़्यादा आपके पास क्या हो गई हैं, सेम वैल्यूज़ हो गई हैं एस के लिए, ठीक है। एस के लिए क्या हो गई है, दो या दो से ज़्यादा सेम वैल्यू आपके पास हो गई है स्पिन मल्टीप्लिसिटी के अंदर, पर उसके अंदर जो एल है आपका वो कौन सा स्टेबल होगा, आप एल को देखेंगे स्टेबिलिटी, क्योंकि एस के आगे सेम आ गया, तो अगर एस सेम आता है तो आप स्टेबिलिटी को नहीं बता सकते, ठीक है। अब दो को कंपैरिजन करना, एक एस वन है और एक एस टू है, ठीक है। मान लो ये एस वन और एस टू है, जनरल लेकर चल रही हूँ, बिल्कुल ही spectroscopic terms नहीं है, बस स्पिन मल्टीप्लिसिटी के लिए एक स्पिन मल्टीप्लिसिटी ये है, एक स्पिन मल्टीप्लिसिटी ये है, तो एस वन और एस टू मैंने मान लिया, तो ये क्या है, सेम है। तो सेम होने के बाद मैं स्टेबिलिटी फैक्टर इनके अकॉर्डिंग तो बता ही नहीं सकती। मैंने क्या किया है, जिसकी एस वैल्यू ज़्यादा होगी वो क्या होगा, मोर स्टेबल होगा, एस वैल्यू कम होगी तो कम स्टेबल होगा। अगर दोनों की एस वैल्यू सेम आ गई मेरे पास, स्पिन मल्टीप्लिसिटी सेम आ गई, तो हम किस पे जाएंगे further, for given value of S we will go for the L value, ठीक है। तो एल वैल्यू में भी हमें ये चीज़ पता लगी कि आपका क्या होगा, जैसे जैसे एल की वैल्यू बढ़ती जाएगी, जिसमें एल की वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी वो क्या होगा आपका मोस्ट स्टेबल आपकी स्टेट होगी, जिसके पास क्या होगी, लोएस्ट एनर्जी होगी। स्टेबल कौन सा होता है, जिसके पास आपकी लोएस्ट एनर्जी होती है, ये आपको पहले से ही पता होनी चाहिए।
अगर किसी के पास ज़्यादा एनर्जी होती है तो वो अनस्टेबल होता है, ठीक है। जैसे कई बच्चे, बच्चों का एग्जांपल ले लो कि जो बच्चे बहुत ज़्यादा बोलते हैं वो थोड़े से उनको मतलब ये कहते हैं जोश ज़्यादा है इसमें, ठीक है। और स्टेबिलिटी किसको बोलते हैं, जो बच्चा शांत होता है कि ये बच्चा स्टेबल है बिल्कुल ही, और जो बहुत ज़्यादा बोलता है थोड़ा सा उनके लिए क्या टर्म यूज़ की जाती है, जैसे कि वो थोड़ा सा अनस्टेबल है। अनस्टेबल क्या मतलब इमोशनल वैल्यू उसमें ज़्यादा है। तो इसी तरह से इलेक्ट्रॉन्स की अगर हम बात करते हैं तो जैसे जैसे आपके क्या होगी एनर्जी अगर उसके पास ज़्यादा होगी, ठीक है, एल वैल्यू की, तो आ, मतलब ज़्यादा होगी तो क्या होगा, स्टेबल नहीं होगा। पर जैसे जैसे एनर्जी लो आ जाएगी, कहते नहीं कि ज़मीनी बंदे ज़्यादा अच्छे होते हैं, उसी तरीके से ground state वाले जो आपकी स्टेट यहाँ पर बताई गई है वो भी क्या होती है, मोर स्टेबल होती है। तो इसको हम इस तरह से याद रखेंगे। इसके बाद आपका आता है थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट में हम क्या करेंगे कि मान लीजिए आपके पास एस की वैल्यू भी गिवन है, ठीक है, वो भी सेम है दोनों की, एल की वैल्यू भी मान लो सेम आ गई आपकी दोनों की। अब आप क्या करेंगे, अब आप क्या करेंगे, अब इसके बाद फर्दर जाएंगे जे पर। अगर किसी spectroscopic term में आपको बताना है कि स्टेबिलिटी किस तरह से किसकी ज़्यादा होगी दो spectroscopic टर्म्स की, और उसमें क्या है एस भी आपके दोनों सेम आ गए, यानी एस वन और एस टू भी मान लो आपके दोनों के आगे सेम आ गए, एल वन और एल टू दो मानने मानने हैं एंगुलर मोमेंटम के लिए, वो भी आपके सेम आ गए। तो आप फर्दर किस पे जाएंगे देखने के लिए, स्टेबिलिटी को देखने के लिए जे वैल्यू पर जाएंगे। अब देखिए जे वैल्यू थोड़ा सा अलग है, इसको ध्यान से समझ लें, ठीक है। तो पहले ये चीज़ याद रखें, ये फॉर्मूला है आपका टर्म सिंबल निकालने के लिए। तो यहाँ पर एस, एल और जे इन्हीं की मैं बात कर रही हूँ। तो पहले किसको चेक किया, एस को याद किया, ठीक है। तो एस में हमने स्टेबिलिटी किस तरह से बताई कि अगर स्पिन मल्टीप्लिसिटी के अकॉर्डिंग हमें स्टेबिलिटी बतानी है तो एस जितना जितना बढ़ता जाएगा स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी, ठीक है। उसके बाद हमने कहा कि अगर एस फिक्स्ड है दो spectroscopic टर्म्स के लिए, एस सेम आ गया, तो हम किस पे जाएंगे फर्दर, एल पर जाएंगे। एल में क्या होगा कि जैसे जैसे आपका फर्दर एल की वैल्यू भी हाईएस्ट होगी जिसकी, वो ही क्या होगा, स्टेबल होगा। अब हम किस पर जा रहे हैं, अगर एस भी सेम है और एल भी आपके दोनों सेम है तो हम किस पर जा रहे हैं, जे पर जा रहे हैं। तो जे के केस में क्या होगा आप ये देख लो, एक इसमें के, केस आएगा हाफ फील्ड, ठीक है, एक होगा आ, कि लेस देन हाफ फील्ड हो आपका, ठीक है, और एक क्या होगा मोर देन हाफ फील्ड। अब ये यहाँ पर हम इन किस चीज़ की बात करें कि मान लीजिए आपके पास पी ऑर्बिटल है, ठीक है, अब यहाँ पर ये आपके इस तरीके से प्लस वन ज़ीरो और यहाँ पर माइनस वन, ठीक है। तो ये किसकी वैल्यू आपकी एम एस की वैल्यू है जो मैंने यहाँ पर लिखी है। तो यहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉन्स आपके किस तरीके से प्रेजेंट है, इसके बेसिस पे आप क्या देखेंगे, जे की वैल्यू देखेंगे। तो ग्राउंड स्टेट बताने के लिए आप क्या करेंगे कि अगर आपका लेस देन हाफ फील्ड है तो जो स्मॉल वैल्यू होगी जे की, ठीक है, वो आपका क्या होगा, स्टेबल होगा। अगर आपके जो पी ऑर्बिटल है या डी ऑर्बिटल है, डी ऑर्बिटल भी सेम इसी तरीके से, ठीक है, इस तरह से डी ऑर्बिटल के लिए, तो अगर ये क्या है, ये दोनों में से कोई भी आपका लेस देन हाफ फील्ड है, यानी मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉन है, तो जे की वैल्यू हम कौन सी लेंगे, जो कि स्मॉल होगी। स्मॉल से याद रखें, हाफ फील्ड स्मॉल है तो जे की वैल्यू कौन सी स्टेबल होगी, स्मॉल वाली होगी। बट अगर आपके पास केस इस तरह का आ जाए, ठीक है, या फिर मोर देन हाफ फील्ड में किस तरह से आ जाए, इस तरीके से ये वाला केस आ जाता है, तो हम जे की वैल्यू कौन सी लेते हैं स्टेबल वाली, जो ज़्यादा होती है, यानी हाई वैल्यू ऑफ जे लेते हैं। तो ये दो केस हैं कि अगर आपकी जो शेल्स हैं, जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं, वो क्या है, more less than half filled है, या चाहे पी में हो चाहे डी में हो या किसी भी उसमें स्टेट में हो, किसी भी ऑर्बिटल में हो, तो जे की वैल्यू कौन सी स्टेबल होगी, स्मॉल वाली। बट अगर लार्ज हो आपकी वैल्यू, मतलब हाफ फील्ड से क्या हो, ज़्यादा हो, जैसे ये वाला केस हम यहाँ पर लेकर चल रहे हैं, अगर ज़्यादा हो तो जे की वैल्यू कौन सी स्टेबल होगी, हाईएस्ट वाली, ठीक है। मान लो मैं जे ले रही हूँ, जे वन ले रही हूँ टू और जे थ्री ले रही हूँ फाइव, ठीक है, ये ले लिया मैंने। तो अगर आपकी जो हाफ फील्ड ऑर्बिटल है वो क्या है, लेस देन हाफ फील्ड है, ठीक है, मतलब जो ऑर्बिटल आपकी वो क्या है, लेस देन हाफ फील्ड है, तो आप कौन सी लेंगे, स्मॉलेस्ट, यानी जे वन जो है वो क्या होगा आपका, ज़्यादा स्टेबल होगा। बट अगर ये जो आपकी वैल्यू है ये क्या हो, मोर देन हाफ फील्ड हो, तो आप जे की वैल्यू कौन सी स्टेबल लेंगे, ये जे टू ले रही हूँ मैं यहाँ पर, ये कौन सी लेंगे, मोर वाली, ठीक है, जिसमें आपकी वैल्यू ज़्यादा होगी। तो इस तरीके से इसको याद रखेंगे। ये आपको चीज़ें बहुत अच्छे से याद रखनी है। अगर आप इन रूल्स को याद नहीं रखेंगे तो आपके करने का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। अब इससे सोन फर्दर मैं आगे एग्जांपल लेकर आपको बता देती हूँ पी टू कॉन्फ़िगरेशन का, ठीक है। तो पी टू कॉन्फ़िगरेशन हम लेकर चल रहे हैं, तो पी टू कॉन्फ़िगरेशन की जो आपके ग्राउंड स्टेट टर्म्स हैं two S plus one L J, इस टर्म सिंबल के अकॉर्डिंग जो मैंने लास्ट टाइम आपको लास्ट लेक्चर में करवाया था, इसके अकॉर्डिंग मैं इसका टर्म सिंबल निकालूं तो आपके कौन कौन से आएंगे, three P one D one S, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, फर्स्ट रूल के अकॉर्डिंग हम क्या बता रहे हैं कि मोस्ट स्टेबल स्टेट जो होगी वो कौन सी होगी, थ्री पी वाली होगी। थ्री पी वाली आपकी मोस्ट स्टेबल स्टेट क्यों होगी, क्योंकि हमने किसको देखना है, एस को देखना है। एस की मल्टी, स्पिन मल्टीप्लिसिटी जिसकी ज़्यादा होगी, यानी टू एस प्लस वन जिसका ज़्यादा होगा उसकी स्टेबिलिटी क्या होगी। तो अकॉर्डिंग टू रूल वन जो अभी हमने किया, आपका क्या होगा, थ्री पी जो होगा वो क्या होगा, सबसे स्टेबल होगा। अब सेकेंड रूल के अकॉर्डिंग, रूल नंबर सेकेंड के अकॉर्डिंग आपका क्या होगा, ठीक है, वो हम बताते हैं कि जो आपका डी वन है कॉरस्पॉन्ड टू एल टू, वो क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि उसमें हम कौन सा देख रहे हैं, उसमें हम एल की वैल्यू देख रहे हैं। तो एल की वैल्यू किसमें ज़्यादा है, एल क्या होता है, zero one two S P D F आगे सोन, इस तरीके से चलते रहते हैं। तो एल स्टेबल किसमें होगा सबसे ज़्यादा, आपका डी में, क्योंकि डी के लिए क्या है सबसे हाईएस्ट वैल्यू, इनके लिए तो लोअर है ना, पी और एस के लिए क्या है, इससे लोअर है। तो according to second rule L क्या होगी आपकी, ज़्यादा स्टेबल होगी, यानी वन डी आपकी क्या होगी, ज़्यादा स्टेबल होगी, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है आगे, अगर मतलब ये उस केस में जिसमें स्पिन मल्टीप्लिसिटी आपकी सेम होती है, जैसे इन इनके केस में, इनके केस में क्या है, जो स्पिन मल्टीप्लिसिटी है वो क्या है, सेम है, तो हम किस पर जाएंगे, एल वैल्यू पर जाएंगे। तो एल वैल्यू किसकी ज़्यादा है, डी की ज़्यादा है, इसी करके हमने यहाँ पर वन डी को क्या लगाया है, स्टेबल लगाया है। अब इसके बाद हम क्या कर रहे हैं वो आगे फर्दर बताती हूँ कि जो आपकी जे की वैल्यू भी यहाँ पर अगर मैं पुट कर देती हूँ, ठीक है, अब किसका आएगा, रूल नंबर थ्री आएगा। तो रूल नंबर थ्री में क्या आएगा, जे की वैल्यू हम देखेंगे, ठीक है। तो जे की वैल्यू देखने के लिए पहले मैं सारी की सारी पी के टर्म्स को, जो पी के टर्म्स हैं ये वाली, इनमें जे की वैल्यू पुट करके आपको बता देती हूँ कि क्या आएगी। अब जे क्या होती है, L plus S, L plus S minus one and so on, इस तरीके से चलता रहता है एल माइनस एस तक। तो ये आप चीज़ें देख लें, एल क्या होगा आपका, वो देखें यहाँ पर पी वन होगा, ठीक है, और आपका एस क्या है, ये रहा टू, ठीक है। तो इस तरीके से इसको करके देख ले, थ्री टू वन, यानी यहाँ पर इसको प्लस कीजिए, ठीक है, टू प्लस वन थ्री, और आपका इसमें से एक माइनस करें टू, और उसमें से एक माइनस करें वन और एक ज़ीरो। तो इस तरीके से ये आपके टर्म्स आ जाएंगी, ठीक है। तो हम इसको लिख देंगे। और इसमें एक और टर्म आती है आपकी, वो देखो कि अगर मैंने यहाँ पर क्या लिया है वन, यानी क्या है इस तरीके से अगर प्रेजेंट है, अगर इस तरीके से प्रेजेंट है अगर इलेक्ट्रॉन्स पी टू में, तो आपका क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगी यहाँ से, ठीक है। स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। तो वो किस तरीके से करेंगे, वन प्लस ज़ीरो, ठीक है, सॉरी ज़ीरो नहीं, टू प्लस वन में ऐड करेंगे तो क्या होगा आपका, ये देखिए टू प्लस वन में ऐड करेंगे तो आपका किस तरीके से होगा, ये इस तरीके से टू, ये क्या आएगा आपका थ्री, ये हमने जो अभी किया है ये थ्री के अकॉर्डिंग करा है, बट अगर ज़ीरो आपके जो होते हैं जो स्पिन हो जाते हैं वो एक दूसरे को कैंसिल कर जाते हैं। ये वाला कौन सा केस है, वन वाला, जिसमें इस तरीके से हो, यानी क्या है हाफ प्लस हाफ का केस इलेक्ट्रॉन के स्पिन का।
तो वो इस तरीके से क्या आ जाएगा, ट्रिपलेट स्टेट, जो कि मैंने पिछले लेक्चर में बताई थी, दोबारा से फिर बता रही हूँ अगर किसी को पिछले लेक्चर में ना समझ में आ रही हो। बट अगर ये इस तरीके से प्रेजेंट होते हैं तो ये क्या होंगे, एक दूसरे के स्पिन को कैंसिल कर देंगे, तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या निकलेगी, यहाँ से two into two S plus one से निकलती है ना, तो two into zero plus one is equal to one आ गया आपका। तो ये कौन सी होती है, सिंगलेट स्टेट होती है। तो अभी हम कौन से लेकर चल रहे हैं, सिंगलेट स्टेट लेकर चल रहे हैं। तो इसमें अगर हम लिखते हैं तो आपको क्या लिखेंगे, वन, ठीक है। एल प्लस एस में क्या लिखेंगे, एल क्या है आपका, यहाँ से वन है, क्योंकि हम ऑर्बिटल कौन से लेकर चल रहे हैं, पी टू लेकर चल रहे हैं, तो पी के लिए क्या होती है, वन होती है। तो एल प्लस एस में क्या आएगा आपका, यहाँ पर क्या आएगा, one plus one is equal to two, और अगर इसमें से एक और माइनस करेंगे तो क्या आएगा इसमें, one plus one minus one, one, और इसमें से L plus S minus two करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ से spectroscopic टर्म्स जो आपकी आएंगी वो क्या क्या आएंगी, फर्स्ट रूल के अकॉर्डिंग आपके कौन कौन सी आएगी, थ्री पी ज़ीरो ज़ीरो के लिए ये, और क्या होगा three P one and three P two, ये तीनों की तीनों आपकी यहाँ से ये आ गई है। और ये क्या है आपका two S plus one L J, इसके अकॉर्डिंग आपकी आ गई है। अब आपको यहाँ से क्या क्या देखना है कि आपके लोएस्ट स्टेबल कौन कौन सी होंगे और किस तरीके से आपका जो एनर्जी है, जो splitting of terms in ground state में है, तो वो किस तरह से होगी, वो मैं आपको बता रही हूँ। तो जो पी टू का केस है आपका, पी टू का केस आपका किस में आ रहा है, मान लो कार्बन में आ रहा है। कार्बन की इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, one S two, two S two और टू पी टू, तो इसके ground state है। तो इसको हम किस तरीके से लिखेंगे वो मैं बताती हूँ आपको। जब आप इसके सारे के सारे टर्म सिंबल निकाल लेंगे ना, उसके बाद ये आपका इस तरह से आएगा। ये क्या है, two S plus one L J, सारी की सारी वही टर्म्स है और इसमें कुछ भी नहीं है। ये कौन कौन सी है, three P two, three P one और थ्री पी ज़ीरो, ठीक है। तो ये इस तरीके से आएगा आपका। अब आपको एक चीज़ याद रखनी है बहुत अच्छे तरीके से, according to third rule stable कौन सा होगा, अकॉर्डिंग टू थर्ड रूल आपका सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा पी के टर्म्स में, ये क्या है, लेस देन हाफ फील्ड। तो जो ये यहाँ पर आया है वो किस लिए आया है, क्योंकि यहाँ पर जे की वैल्यू क्या है, लोएस्ट है। तो हम क्या देखने हैं, ये आपके क्या है, एस की वैल्यू क्या है, सबकी सेम है, ठीक है। पी की, सॉरी, ये एस की वैल्यू सबकी क्या है, सेम है। एल की वैल्यू क्या है सबकी? सेम है, जो कि क्या है? पी, सारे के सारे पी वाले हैं ना। और टू एस प्लस वन के स्पिन मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू क्या है? थ्री है सबकी। तो हम कौन सी वैल्यू पर जाएंगे? जे वैल्यू को देखेंगे। तो जे वैल्यू हमको किस तरीके से देखनी है कि लेस देन हाफ फील्ड है कि मोर देन हाफ फील्ड है। आप देखिए टू पी का केस लिया हमने, पी टू का केस लिया है, तो वन टू, तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि ये लेस देन हाफ फील्ड है, तो जे की वैल्यू कौन सी सबसे ज़्यादा स्टेबल होगी हमारे पास? अ, आपकी थ्री पी ज़ीरो वाली। तो ये देखिए, ये जो हमने यहाँ पर आपका बनाया है एनर्जी जो दिखाई है हमने टर्म सिंबल्स के, तो उसमें ये देखिए ये भी इस तरीके से ही लिखा गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अब याद रखनी होगी कि किस तरीके से आपको एनर्जी स्टेट्स बतानी है। इसी तरीके से बुक में आपका सेकंड वाला केस भी कर रखा है सिंगलेट टर्म्स के लिए और ट्रिपलेट टर्म्स के लिए, तो वो भी आप करके देखेंगे, बुक में आपका दे रखा है। अब बेटा अगर इसी तरीके से मैं ऑक्सीजन का केस ले लेती हूँ ना, ऑक्सीजन के केस में, ठीक है, एग्जाम्पल ले रही हूँ मैं ऑक्सीजन का, तो उसमें क्या है configuration one S two, two S two और टू पी फोर है, ठीक है। तो अब ये क्या है, मोर देन हाफ फील्ड है, तो आप जे की वैल्यू कौन सी लेंगे, ज़्यादा वाली, जो हाई वैल्यू होगी जे की वो क्या होगी, स्टेबल स्टेट होगी। तो इस तरीके से आप इनको याद रखेंगे, आपको करनी पड़ेंगी ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। तो उसमें क्या होगा कि अगर उसमें आपका ये वाला टर्म सिंबल आता है तो उसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सी होगी, जैसे इसमें कौन सी है सबसे ज़्यादा स्टेबल, ज़ीरो वाली। बट अगर ऑक्सीजन का केस ले लो और उसमें भी इस तरीके की आ रही है तो आपका सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा, थ्री पी टू वाला होगा आपका स्टेबल, क्योंकि इसमें क्या है आपकी P orbital more than half filled है, तो जे की वैल्यू कौन सी स्टेबल होगी, ज़्यादा वाली स्टेबल होगी। अगर लेस देन है ये वाली है तो आपके कौन सी होगी, कम वाली, जे की वैल्यू कम वाली। अब इसके बाद आपको क्या पता होना चाहिए, कैलकुलेशन अगर हमें करनी हो नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट्स की, नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट की अगर हमने कैलकुलेशन करनी हो तो बेटा उसको हम कैसे बताएंगे कि डिफरेंट अरेंजमेंट जो है इलेक्ट्रॉन्स के एक सेट ऑफ ऑर्बिटल्स में किस तरह से होती है उसको हम माइक्रोस्टेट बोलते हैं। सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, माइक्रोस्टेट हमें पता होनी चाहिए। तो माइक्रोस्टेट क्या होती है, different arrangement of electron in a set of orbitals has slightly डिफरेंट एनर्जी, ठीक है। तो ये क्या आपकी माइक्रोस्टेट है। अब अगर आपको अब इसका डायग्रामेटिकली मीनिंग मैं बता देती हूँ कि मान लो ये आपके डी ऑर्बिटल है और आपके दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो आप इसको कैसे कैसे कर सकते हो, ऐसे ऐसे कर सकते हो अरेंज, ऐसे ऐसे कर सकते हो, ठीक है, या फिर ये इधर ये इधर किधर भी जा सकता है। आप, आपको तो अरेंजमेंट बहुत अच्छे से पता है इन चीज़ों की। तो जो डी ऑर्बिटल्स के जो इलेक्ट्रॉन हैं वो अपने आप को बहुत ही अलग-अलग वे से अरेंज कर सकते हैं। जो पॉसिबल वेज हैं वो यहाँ पर बुक में दिए गए हैं, पेज नंबर 115 पर ये देखिए, ये आपके पॉसिबल स्टेट्स दिए गए हैं कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन आपके डी ऑर्बिटल में, अ, अरेंज कर सकते हैं अपने आप को। तो ये क्या है, 45 वेज हैं, ठीक है, ये जो है 45 वेज हैं आपके। तो ये अगर निकालने आपको एकदम से तो आप कैसे निकालोगे, अब सारे के सारे तो देखने से रहे इस तरीके से बना के। तो हमारे पास एक फॉर्मूला आ जाता है एन आर का, एन फैक्टोरियल बाय में R factorial N minus R factorial, इस तरीके से आ जाता है। तो नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट निकालने के लिए आप इस तरीके का यूज़ कर सकते हैं। मान लो पी टू के लिए निकालना है आपको, तो पी टू के लिए आपके पास क्या क्या होगा आप देखो यहाँ पर, ठीक है। तो जो आपका एन है वो क्या होगा कि पॉसिबल इसमें कितने आ सकते हैं, इलेक्ट्रॉन पी वाले में सिक्स आ सकते हैं, तो एन क्या होगी आपकी वैल्यू सिक्स होगी, पर इलेक्ट्रॉन इसमें प्रेजेंट कितने हैं, टू प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये आपकी आर की वैल्यू हो गई। तो आप इसको कैसे निकालेंगे, six factorial two factorial six minus two factorial, ठीक है। अब यहाँ से आप क्या निकालेंगे, सिक्स फैक्टोरियल बाय में टू फैक्टोरियल एंड ये क्या होगा फोर फैक्टोरियल, सिक्स इंटू में फाइव इंटू में फोर फैक्टोरियल बाई में टू फैक्टोरियल इंटू में फोर फैक्टोरियल, यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया। तो सिक्स इंटू में फाइव इंटू में टू इंटू में वन is equal to क्या होगा यहाँ पर आपका, इसको सॉल्व कर लो, ठीक है, पंद्रह। तो आपके माइक्रोस्टेट जो निकली हैं वो कितनी निकली हैं आपकी पी टू के लिए, फिफ्टीन माइक्रोस्टेट निकली हैं, यानी इस ऑर्बिटल में जो दो इलेक्ट्रॉन हैं आपके, ठीक है, वो अपने आप को कितने वे से अरेंज कर सकते हैं, फिफ्टीन डिफरेंट माइक्रोस्टेट में अरेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से आप डी टू का निकाल के देख लो, ठीक है, डी टू में आपका एन क्या होगा, एन होगा आपका टेन, क्योंकि इसमें टेन इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, और आर क्या होगा, टू होगा, क्योंकि इसके अंदर इलेक्ट्रॉन एक्चुअल में कितने हैं, टू है। तो इस तरीके से आप माइक्रोस्टेट निकाल कर बता सकते हैं, ठीक है। तो ये आज का लेक्चर है आपका, एक दो रूल्स हैं बस वो और सुन लो, ठीक है, उसके बाद आपका लेक्चर यहीं पर ख़त्म हो जाएगा, ओवर हो जाएगा।
तो आपके कुछ सिलेक्शन रूल होते हैं जिसमें आपका सबसे पहले आता है सिलेक्शन रूल क्या होता है कि जब आपकी जो एब्जॉर्प्शन है लाइट रेडिएशन के कुछ स्पीशीज़ के द्वारा तो सर्टेन रूल्स आपके फॉलो किए जाते हैं जिसे हम सिलेक्शन रूल बोलते हैं, जो कि हमने स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपको पढ़ा था, ठीक है। तो वो जो मेन सिलेक्शन रूल होते हैं, कुछ होते हैं अलाउड और कुछ होते हैं फॉरबिडन इलेक्ट्रॉनिक रूल्स, तो वो हम करेंगे। तो सबसे पहले आपका जो रूल आता है, ठीक है, सबसे पहला जो रूल आता है वो कौन सा आता है, स्पिन सिलेक्शन रूल आता है आपका। तो यहाँ पर आपको क्या बता रहे हैं स्पिन सिलेक्शन रूल में कि मान लो आपका कोई भी ट्रांजिशन हो रही है, इस रूल के अकॉर्डिंग कोई भी आपकी जैसे ट्रांजिशन हो रही है लोअर से हायर स्टेट में, इलेक्ट्रॉनिक स्टेट में एक मॉलिक्यूल की, तो वो क्या होगी, वो आपको प्रोवाइड करेगी टू एनर्जी लेवल्स। ऑब्वियसली एक एनर्जी लेवल ये है और एक एनर्जी लेवल ये है आपका, ठीक है। तो इनके बीच में आपकी क्या हो जाएगी, ट्रांजिशन हो जाएगी। तो ट्रांजिशन के लिए जो मल्टीप्लिसिटी है वो क्या रहेगी आपकी, सेम रहेगी। तो पूरा का पूरा रूल बता देते हैं। According to this rule the transition from lower to higher electronic energy level of a molecule may occur provided the two energy levels involved in the transition are of same multiplicity. ये क्या होंगे, सिर्फ आपको इतना याद रखना कि ये क्या होंगे, सेम मल्टीप्लिसिटी के होंगे। तो ये क्या है आपका पहला रूल आ जाता है, ठीक है। अब इसमें जो ट्रांजिशन होती है, ये ट्रांजिशन क्या है, अलाउड है आपके, बट कुछ ट्रांजिशंस ऐसी होती हैं जिसमें कुछ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, जैसे लोअर से हायर एनर्जी स्टेट पर जा-, जाते हैं, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, कई बार, अ, अलाउड नहीं होते। कुछ ऐसे रूल्स आपके बनाए गए हैं कि जो जैसे ट्रांजिशन ये हो रही है, ये जैसे मान लो जो अलाउड है तो उसको क्या बोलेंगे, अलाउड। ये तो पहले भी मैं आपको बता ही चुकी हूँ वैसे क्लास में भी। तो अगर वो ट्रांजिशन हो जाती है सर्टेन रूल्स के अकॉर्डिंग तो उसको अलाउड बोलते हैं। अगर ये वाली ट्रांजिशन नहीं हो पाती है तो इसको क्या बोलते हैं, फॉरबिडन ट्रांजिशन आपकी बोलते हैं। कहीं आपके ट्रांजिशन अलाउड नहीं होती हैं तो उनको क्या बोलते हैं, फॉरबिडन बोलते हैं, ठीक है। तो इसके बाद आपका आता है लपोर्टे सिलेक्शन रूल। इस रूल के अकॉर्डिंग क्या होता है आपका, सेकंड आ रहा है आपका, कौन सा आ रहा है, लपोर्टे सिलेक्शन रूल आ रहा है। इस रूल के अकॉर्डिंग जो ट्रांजिशन आपकी हो रही है उसमें क्या होना चाहिए, चेंज होना चाहिए क्वांटम नंबर्स के अंदर, ठीक है। वो क्या होंगे, लपोर्टे अलाउड ट्रांजिशन होंगे आपकी। और जिन ट्रांजिशन के अंदर आपका जो क्वांटम नंबर है वो चेंज नहीं हो रहा है, वो आपकी, अ, जो ट्रांजिशन है वो क्या होंगी, फॉरबिडन होगी। तो लपोर्टे सिलेक्शन रूल में कौन सी आती है आपकी, कौन सी अलाउड होती है आपकी, जिसमें जो आपके क्वांटम नंबर जो हैं वो क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं, ठीक है। मतलब क्या है, एक ट्रांजिशन हो रही है और उसके अंदर आपके अगर क्वांटम नंबर चेंज हो रहे हैं तो वो आपके ट्रांजिशन क्या है, अलाउड है। अगर आपका चेंज नहीं आ रहा है तो वो क्या है, फॉरबिडन है ट्रांजिशन। अब इसका एक एग्जांपल बता देती हूँ आपको कि जैसे आपकी डी डी ट्रांजिशन है, ठीक है, डी डी ट्रांजिशन में क्या हो रहा है आपका, डी से लेकर डी तक ही जा रहा है आपका, ठीक है, डी से डी में हो रही है, यानी जो आपका क्वांटम नंबर है वो चेंज नहीं हो रहा है। तो ये जो आपकी होगी ये क्या होगी, फॉरबिडन होगी आपकी, ठीक है, क्योंकि इसमें जो आपका एल है, एल क्या है आपका डी है, और ये क्या होता है ज़ीरो वन टू थ्री और एस पी डी, ये टू, तो डी क्या है आपका टू, जो कि आपका चेंज नहीं हो रहा, दोनों में क्या है डी ही है ट्रांजिशन, डी डी ट्रांजिशन है तो डी से डी में हो रही है, एल आपका चेंज ही नहीं हो रहा है, तो ये क्या होगी आपकी फॉरबिडन होगी। बट आपकी अगर, अ, दूसरे ट्रांजिशन है, दूस-, अ, दूसरे ट्रांजिशन आपके किस तरीके से कि डी डी नहीं है, डी से किसी और ही क्वांटम नंबर में जा रही है, तो वो आपकी क्या होगी, लापोर्टे अलाउड ट्रांजिशन होंगी आपकी, ठीक है। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक आता है आपका, ज़्यादा बड़ा नहीं है, रिलैक्सेशन ऑफ सिलेक्शन रूल। तो एक बार ये आप खुद से पढ़ेंगे थोड़ा सा, ठीक है। और इसके बाद आपका बिल्कुल ही एक लेक्चर रह जाता है, और ये एक लेक्चर में बस आपका अब सिलेबस पूरा होने वाला है, और अब आप बस तैयारी कीजिए अच्छे से, मैं तो यही कहूँगी। एक ही लेक्चर है आपका, और अब आपको ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है। आपका पहला ही जो, अ, पेपर है वो आपका इनऑर्गेनिक का है, तो मैं चाहूँगी कि आप बहुत अच्छे से तैयार होकर प्रिपेयर होकर जाएं, ठीक है। ऑल द बेस्ट. ओके बेटा, लेक्चर ख़त्म हो गया अब।